हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि RRC group D के लिए जो है हम Current Affairs और Static GK की तैयारी जो है कैसे करें और कौन सी बुक से करें और मैं कौन से बुक से करता हूँ, इसके बारे में आज हम लोग जो है चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं Static GK की बात करूँगा, ठीक है। तो उसके लिए जो मैं शुरू से ही प्रीफर करते आया हूँ, जो पहले हमारा जीके का जो क्विज चलता था जिस बुक से, आप जब चैनल पे जाएंगे तो प्लेलिस्ट में जाकर के जो सबसे लास्ट वाली वीडियो होगी, यानी सबसे जो पहले वाला होगा, उसमें आप देखेंगे तो इस बुक का यानी जो है वो हरा रंग का है, है ना, कवर। ये स्पार्क पब्लिकेशन की बुक है, मैं आपको दिखा देना चाहूँगा। ये आप देख सकते हैं स्पार्क पब्लिकेशन के रेलवे सामान्य अध्ययन, जिसमें 428 सेट दिए हुए हैं टोटल, है ना। ये रेलवे के पिछले पाँच साल के पूछे हुए सभी प्रीवियस ईयर दिए हुए हैं और अभी जो एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम हुआ है यह भी इसमें दिया हुआ है। तो मैं इसी बुक को प्रेफर करता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं कि ये पूरा मतलब रंगा हुआ है, जिस तरीके से पढ़ा हुआ है इस तरीके से ये रंगा हुआ है, ठीक है। तो ये मतलब कहीं कहीं जहाँ पे नहीं पढ़ा हुआ वो पार्ट जो है आपका रंगा हुआ नहीं है। तो ये न्यू वाली बुक है, कहीं पे देख रहे हैं ऐसे घस के छोड़ा हुआ है, दोबारा रिवीजन नहीं हुआ, इसके लिए वो रंगा नहीं गया है, ठीक है। तो आपके Static GK के जो क्वेश्चन आएंगे वो तकरीबन आपके आठ क्वेश्चन ऐसे मैंने एग्जैक्ट देखा है कि आठ से दस तो बहुत कम में देखा है, लेकिन आठ क्वेश्चन आपके रहेंगे, ठीक है। Static GK के आठ क्वेश्चन आपके रहेंगे, छः से आठ क्वेश्चन, कहीं कहीं किसी किसी में Current Affairs बारह चौदह भी आया हुआ है। तो आठ क्वेश्चन आप मान के चलिए कि आपके रहेंगे। तो Static GK के लिए ये बुक आपके सिर्फ ओनली फॉर group D के लिए मैं बता रहा हूँ, ये जो स्पार्क वाली बुक है ओनली फॉर group D के लिए बेस्ट रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। या और नहीं आपको अच्छे से और अच्छा से जीके पढ़ना है, पूरा बढ़िया से टॉपिक वाइज पढ़ना है, तो उसके लिए तो आपको लूसेंट पढ़नी पड़ेगी, जो आती है लूसेंट सामान्य ज्ञान के नाम से जो आती है बुक, उसके लिए आपको वो बुक पढ़नी पड़ेगी। लेकिन मेरी राय यही है कि आप ओनली फॉर group D पढ़ रहे हैं तो आपको इतना सफिशिएंट है, इसमें बहुत क्वेश्चन है, कम नहीं है, अगर आपको ये सारी चीज़ें याद होती हैं तो, ठीक है। Static GK के लिए हो गया आपका। दूसरा आपका आता है Current Affairs. भैया Current Affairs में बहुत ज़्यादा डाउट है, हर किसी को डाउट है, हमें भी डाउट है, पूछो कैसे। तो वैकेंसी 2019 की है, एग्ज़ाम ना उन्नीस में हुआ, ना बीस में हुआ, ना इक्कीस में हुआ, बाईस में होने की संभावना है। तो ये तीन चार साल जो बीच में गैप चले गए हैं, इनमें से किस साल का Current Affairs पूछ देगा इसका कोई भरोसा नहीं किया जा सकता है। 2020 का भी आ सकता है, 2021 का भी आ सकता है और 22 का तो आएगा ही आएगा, ठीक है। तो मेरी राय यही है कि जैसे मान लीजिए कि हमारे पास एसपीडी है, इससे पहले हमने एडिटोरिया रखा था 2020 वाला, और वैसे हमारे पास नोट्स भी था, हमने बना रखे थे, वो अलग से किसी चैनल से बनाया था। तो 2020 का नोट्स मेरे पास पड़ा हुआ है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मतलब इतना बार घसा जा चुका है ना वो पढ़ने के दौरान कि मतलब अजीब सा लगता है।
तो आपके पास जो भी बुक हो, चाहे वो प्लेटफॉर्म की हो या फिर एडुटेरिया हो या फिर एसपीडी हो, कोई सी भी बुक हो Current Affairs की, है ना, तो किसी भी को भी आप पढ़ सकते हैं। मतलब ये तीनों में अच्छा लगता है मेरे को, एसपीडी भी ठीक है, एडुटेरिया भी बढ़िया है और the platform की जो होती है वो भी बढ़िया है। कोई भी हो तो आप ऐसा ना हो कि आपके पास वो हो और आप ये जाके खरीद लो, फालतू के पैसा बर्बाद नहीं करना है। कोई भी हो आप उसका पढ़ सकते हैं। फ़िलहाल आप क्या करो, या फिर सामान्य ज्ञान दर्पण हो, हमने उसको भी पढ़ा है, उसका भी नोट्स है हमारे पास। तो मतलब मैंने उस तरीके से बना रखा है, मतलब किसी को देने लायक नहीं है समझो, उसको देने के लिए फिर से दोबारा लिखना पड़ेगा, है ना, ऐसे लिख रखा है। तो आप जो है Current Affairs के लिए फ़िलहाल 2021 और 22 वाला पढ़िए, ठीक है। और 2020 वाला अभी तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन क्या पता उसमें भी आ जाए, है ना, उसमें से भी आ सकता है प्रश्न। आपके एग्ज़ाम में प्रश्न जो है 2020 वाले से भी आ सकता है, क्योंकि एनटीपीसी में भी आपने देखा है कि एक आध दो क्वेश्चन पीछे वाला भी पूछा गया है, तो हो सकता है आ सकता है। लेकिन आप 2021 और 22 वाले को जो है अच्छे से तैयार करें, मेरी यही मतलब राय रहेगी। जो भी लोग मुझसे पूछना पूछ रहे थे, है ना, उनके लिए ये जवाब है कि आप 2021 और 22 वाला जो है करिए। ये 2021 का पूरा है, अभी भी अवेलेबल है मार्केट में, आप ले सकते हैं, मतलब जो आपको अच्छा लगे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। हो गया एसपीडी। और ये आपकी जो बुक है इसकी वो फ़ोटो लगी हुई है, इसमें तो कवर लगा है, मर्दा मैं दिखा देता आपको, चैनल पे फ़ोटो लगी है। आप ये ओनली फॉर group D के लिए, ठीक है, एनटीपीसी वालों के लिए नहीं है। एनटीपीसी वालों को इससे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि उसमें पचास क्वेश्चन आएंगे टोटल जीके जीएस के, ठीक है। ये ओनली फॉर group D वालों के लिए है। जो भी भाई लोग हमसे पूछ रहे थे उनको ये बता दिया गया है, ठीक है। और मैं भी यही फॉलो करता हूँ, ठीक है। और दूसरी बात कि वीडियो जो है कई दिनों से नहीं आ रही थी क्योंकि मतलब थोड़ा सा काम था घर में, है ना। अभी मौसम किस चीज़ का चल रहा है आप सभी लोग समझ रहे होंगे, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें से हम फ्री भी हो चुके हैं और अब आपकी वीडियो जो है आज से ही आएगी। आज शाम को छः बजे आपको जो है एनटीपीसी में पूछे गए टॉप ट्वेंटी फाइव प्रश्न, टॉप क्या मैं तो सीरियल से ही लिया हूँ, सारे प्रश्न ही लिया हूँ उसमें, ठीक है। तो पच्चीस क्वेश्चन का विश्लेषण के साथ आएगा आपका, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मिनट में हमने उसको करा है, बहुत अच्छा है, हर ऑप्शन के साथ विश्लेषण है। आप उसमें जो है अच्छे से उसको वीडियो को देखिएगा ज़रूर, ठीक है। और पूरा विश्लेषण आप लोग पढ़िएगा। N T P C C B T one का है और कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। और ये जो साइंस का नोट्स वाला दिख रहा है, इस पर आप चाहेंगे तो साइंस का नोट्स आप जो है ले सकते हैं एनसीईआरटी का। और ये सबसे बड़ी खुशी की तो बात यह है कि जितना भी एनसीईआरटी में मैंने क्वेश्चन डाले हैं बुक से, वो सारे के सारे एनटीपीसी में देखने को मिल रहे हैं। मुझे तो बहुत खुशी हो रही है कि चलो हमने जो कुछ भी किया है वो ठीक ठाक जा रहा है, ठीक है। तो वो सारे चीज़ें अपने नोट्स से ही मिल रही है एनसीईआरटी की। और जो सामने वीडियो आएगा तो आप देख भी लोगे, जो भी लोग लिए हैं वो तो खैर वही जानेंगे, मतलब ठीक है, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। तो आप सभी से मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अगला वीडियो आपका आएगा साइंस के बारे में, ठीक है, कि अभी क्या चल रहा है साइंस में। जीके पीछे मैथ वाला, रीजनिंग वाला हो गया और आज जीके वाला भी हो गया। तो साइंस वाली वीडियो जो है आप लोगों को फिर नेक्स्ट डे आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। और ये जो साइंस वाला पीडीएफ है आप चाहे तो ले सकते हैं, इसका पेमेंट आपको करना पड़ेगा कुछ, हाँ, तो आप ले सकते हैं। मिलते हैं आप सभी से, thank you.